नमस्कार, आज हम बनाएँगे प्याज से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो शायद ही आपने कभी बनाया होगा, तो आप ज़रूर बना के ट्राई करें। तो मैं हूँ यशोदा और Yashoda Raturi Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताया करें कि हमने वीडियो कैसी बनाई है। तो ये हम मिक्सी का एक जार ले लेते हैं और इसमें एक बड़े साइज़ का प्याज है, हमने मोटा मोटा काटा है, इसे हम जार में डाल लेंगे। उसके बाद ये एक आलू हमने मोटा मोटा काटा है, इसे भी डाल देंगे। तो हमने छिलका उतार के अच्छी तरह धो के इसे डाला है। दो हरी मिर्ची हम इसमें डाल लेंगे और ये अदरक हमने थोड़ा सा काटा है, उसे हम डाल लेते हैं। ये हमने पाँच से छः कलियाँ लहसुन की छील के धो के बिल्कुल इसमें डाल दी हैं। उसके बाद हम ये ढक्कन लगा लेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो ये हमने बिल्कुल पेस्ट कर लिया, बिल्कुल पतला पेस्ट बना दिया है। इसमें हमने पानी नहीं डाला है क्योंकि प्याज में और आलू में तो वैसे ही पानी होता है। तो ये एक बाउल ले लेंगे, एक छन्नी ले लेंगे और इसमें हम इसे डाल देंगे। तो सारा ही पेस्ट हम इसमें डाल देते हैं। तो उसके बाद एक करछी हम ले लेंगे और उससे ऐसे दबा दबा के हम इसको पूरा छान लेंगे अच्छी तरह से, ताकि इसमें कोई मोटे पीस रह गए हों तो वो अलग हो जाए, इसी में रह जाएँगे ऊपर। तो ये आप देखिए थोड़ा थोड़ा सा मोटा मोटा जो है वो हम अलग निकाल देंगे इसको, बिल्कुल छान के बिल्कुल सारा ही पेस्ट नीचे चला गया है बाउल में। ये हम निकाल लेते हैं और इसको छन्नी को अच्छी तरह से साफ़ करके इसी में रख देंगे, डाल देंगे। तो ऐसे करके जो भी पतला पतला पेस्ट है वो निकल गया है। उसके बाद स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल लेंगे और उसके बाद इसमें डाल लेते हैं हम ये थोड़ा सा जीरा, हमने आधा चम्मच लिया है वो डाल देते हैं कच्चा जीरा। उसके बाद ये थोड़ा सा हमने काली मिर्ची पाउडर लिया है वो डाल देंगे। लाल मिर्ची पाउडर आधा चम्मच डाल देते हैं। पहले हरी मिर्ची भी हमने डाल रखी है। और ये दो चम्मच हमने तिल लिए हैं सफ़ेद वाले, आप चाहें तो काले वाले तिल भी इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद ये मेथी हमने ली है वो डाल देते हैं, सूखी मेथी। और ये हमने हींग लिया है थोड़ा सा, एक चुटकी, वो हम डाल देते हैं। और हरा धनिया ये हमने काट के डाल दिया है। तो उसके बाद इसमें हम एक चम्मच तेल डाल लेंगे, रिफाइंड ऑयल हम डाल रहे हैं। उसके बाद इसे अच्छी तरह से करछी से हम मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, आप एक बार बच्चों के लिए बना के देखिए, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है ये नाश्ता, बहुत ही टेस्टी होता है। जैसे टिफ़िन में देना हो आप टिफ़िन में इसे दे सकते हैं, बच्चों को तो ऐसी चीज़ें बहुत पसंद आती हैं वैसे भी। तो उसके बाद हम ये आटा ले लेंगे, एक कप आटा हम ले रहे हैं, तो थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसे मिक्स करते रहेंगे। तो अच्छी तरह से पहले करछी से ही हम इसे मिक्स कर रहे हैं।
तो अभी भी ये गीला ही लग रहा है। और आटा हम डाल लेते हैं। फिर से इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें आलू और प्याज में तो काफ़ी पानी हो जाता है तो उसी में हम इसमें पानी का यूज़ नहीं करेंगे। इसमें आटे को ऐसे ही हम डो बनाएँगे बिल्कुल। जैसे हम पूरी का डो बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही बनाएँगे, थोड़ा हार्ड सा, ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। तो अब हम हाथ से बना के कर लेते हैं, हाथ से गूँथ लेते हैं इसको। तो ये एक कप आटा पूरा इसमें लग गया है। तो ये हमने गूँथ के बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार कर दिया है। अब इसे पाँच सात मिनट के लिए हम ढक के रख देंगे ताकि ये अच्छा सॉफ्ट हो जाए। तो पाँच सात मिनट हो गए हैं। उसके बाद थोड़ा सा इसे और मसल लेंगे। हाथ पे थोड़ा तेल लगा के ही इसे मसल लें, अच्छा सॉफ्ट बन जाएगा। उसके बाद हम छोटी छोटी लोई तोड़ेंगे, जैसे हम पूरी के लिए तोड़ते हैं सेम ऐसे ही। तो ये हम पूरी ही बनाएँगे इसकी। तो ऐसे करके हम सारी लोइयाँ बना लेंगे छोटी छोटी। तो दूसरी भी हम बना के दिखा रहे हैं आपको। तो ये ऐसे करके दूसरी लोई भी हम ऐसे ही तैयार कर लेंगे। तो और भी लोइयाँ हमने ये काफ़ी सारी बना दी हैं। तो अब हम बाकी आटा हटा देते हैं और इतना आपको पहले बना के दिखा लेते हैं। तो ये हम चकला ले लेंगे और उसके बाद इस पर हल्का सा हम तेल लगा लेते हैं। हाथ से हल्का सा तेल लगा लेंगे और उसके बाद ये लोई रख लेंगे, हल्का सा इसे दबा लेंगे और ये बेलन से हम इसे बेल लेते हैं। तो ज़्यादा दबा के इसे ना बेलें क्योंकि हमने इसमें मसाले भी डाले हैं, हल्के हाथ से ही इसे बेलें। तो ये आप देखिए ऐसे ही बेल लेंगे हम। तो दूसरी भी हम बेल के दिखा रहे हैं आपको। तो ऐसे ही बेल के ज़्यादा बड़ी भी ना बनाएं, ज़्यादा छोटी भी ना, मीडियम साइज़ की ही रखें। तो ये हमने दो बना ली हैं। तो ऐसे ही हम सारी बना लेते हैं। तो हल्का हल्का तेल लगाते रहें और बेलते रहें। तो ये हमने इतनी सारी बना ली हैं। उसके बाद ये हमने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। तो तेल में हम पूरी को डाल देंगे और इसको हल्का हल्का साइड साइड से हल्का दबा लेंगे ताकि ये अच्छी फूल जाए। तो आँच को हम थोड़ी तेज़ी रखेंगे शुरू में, बाद में मीडियम पे कर देंगे। थोड़ा गरम तेल में ही हम पूरी को डालेंगे तो अच्छी बनेगी। तो ऐसे हल्के हल्के दबाते हुए करछी से ये आप देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से पूरी बिल्कुल फूल गई है।
उसके बाद हम इसे पलट लेंगे। थोड़ा थोड़ा तेल डाल लेंगे। तो दोनों साइड से अच्छी करारी इसे बना लेंगे। ये अच्छी तरह अलट पलट करके बिल्कुल अच्छी करारी बन जाएगी। तो अब हम जैसे ही तेल ज़्यादा गर्म हो जाता है, आप गैस को मीडियम पे कर दें। तो ये आप देखिए बिल्कुल कितना अच्छा कलर इसमें आ गया है। ये देखिए, अब हम दूसरी भी डाल देते हैं ऐसे ही। इसे भी साइड से थोड़ा थोड़ा दबा लेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी जो भी वीडियो आने वाली वीडियो होंगी वो आपके पास फटाफट से पहुंच जाए। तो ये आप देखिए, दूसरी भी हमने ऐसे ही बना ली है। ये आप देखिए क्या अच्छी फूल के बिल्कुल तैयार हो रही हैं पूरियाँ। हल्का हल्का तेल इसमें डालते रहें ताकि ये अच्छी करारी बने। थोड़ा थोड़ा दबाना ज़रूरी है, वो क्या होता है कि एकदम से पूरी फिर फूल जाती हैं। तो ये उलट अलट पलट करके अच्छी करारी हम इसे भी कर लेंगे। ये आप देखिए, तो आप कभी भी बच्चों के लिए बना सकते हैं, अपने लिए बना सकते हैं, सुबह बना सकते हैं, दिन दिन में बना सकते हैं या फिर शाम को बना सकते हैं। इसको दही के साथ, पूरी के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। आप ज़रूर बना के एक बार ट्राई करें। तो ये हमने बना दी है, सारी बना के हमने बिल्कुल तैयार कर दी है। ये आप देखिए कितना अच्छा कलर और कितनी टेस्टी लग रही है देखने में ही। तो एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। दही के साथ खा लें इसे, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये हमने सारी बना के तैयार कर दी है, ज़रूर बनाइए। Thank you.